Hello friends, welcome again. मैं हूं अर्पित और आज हम जिस बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम की समरी और Critical Analysis डिस्कस करेंगे वो है एडमंड स्पेंसर की epithalamion. तो आइए चलिए शुरू करते हैं। और हमेशा की तरह हम शुरुआत करेंगे इस पोएम की समरी से। Epithalamion is an ode written by Edmund Spenser, यानी कि epithalamion एक ओड है जिसे एडमंड स्पेंसर ने लिखा है as a gift to his bride. किस रूप में? अपनी ब्राइड यानी अपनी जो उनकी वाइफ हैं उनके लिए एक गिफ्ट के रूप में। और इनकी वाइफ का नाम है Elizabeth Boyle on their wedding day. तो इन्होंने अपने वेडिंग डे पर अपनी वाइफ एलिजाबेथ बॉयल को एक गिफ्ट के रूप में ये ओड लिखी थी। The poem moves through the couple's wedding day, और ये पोएम जो है ये पूरे जो कपल का जो वेडिंग डे है वहाँ से मूव करती है, यानी इसमें पूरे दिन की कहानी है, पूरे दिन के बारे में जो है इसमें बातें की गई हैं। From the groom's impatient hours before dawn, तो देखिए ग्रूम मतलब दूल्हा, तो ये ये जो दूल्हा है ये इम्पेशेंट our है, यानी कि जो है ये बहुत ही इम्पेशेंट हो रहा है। डॉन मतलब बिल्कुल सुबह सुबह के समय कि अब जो है शादी होने वाली है, तो वो काफ़ी उसके मन में बहुत सी बातें चल रही हैं। To the late hours of night, तो ये बिल्कुल सुबह से लेके कहानी इसकी शुरू होती है इस पोएम की, और लेट आवर ऑफ नाइट यानी कि काफ़ी देर रात तक का जो है इसमें वर्णन है। After the husband and wife have consummated their marriage, यानी कि जब हस्बैंड और वाइफ ने अपनी मैरिज कंप्लीट कर ली है एंड इसमें जो है तो तब तक की जो है इसमें पूरी बातें बताई गई हैं। As with most classically inspired works, और जैसा कि जो है उस ज़माने में ज़्यादातर जो, जो भी क्लासिकल वर्क होते थे वो जिस तरह से इंस्पायर होते थे, this ode begin with the invocation to muses to help the groom. तो ये जो है ओड भी कैसे शुरू होती है? इन्वोकेशन टू म्यूजेस। देखिए म्यूजेस, जैसे आप देखेंगे कि जो आप यहाँ हिन-, इंडिया में या हिंदी में जो है जो कुछ भी होता है कोई भी आर्ट वर्क, तो उसमें पहले सरस्वती वंदना जैसी होती है। तो इसी तरह एंशिएंट ग्रीक में ये ट्रेडिशन था कि उनकी देवियाँ होती हैं म्यूजेस, टोटल ट्वेल्व होती हैं, तो उन्हें उनका इन्वोकेशन किया जाता है, उनका आह्वान किया जाता है किसी भी आर्ट वर्क के पहले। तो उसी एंशिएंट ग्रीक ट्रेडिशन को फॉलो करते हुए ये पोयम भी शुरू होती है किस तरह से? म्यूजेस के इन्वोकेशन से। लेकिन ये किस लिए होती है? टू हेल्प the groom, कि ग्रूम की जो है वो मदद करें। However, in this case, they are to help him awaken his bride, not create his poetic work. और हालांकि इस केस में यानी इस पोएम में म्यूजेस का आह्वान क्यों किया जा रहा है कि वो जो है अवेकन यानी कि जगाएं उनकी ब्राइड को, ग्रूम की ब्राइड को यानी दुल्हन को जगाएं ये muses, not create his poetic work. तो मदद किस चीज़ के लिए चाहिए? दुल्हन को जगाने के लिए चाहिए, कोई पोएटिक वर्क क्रिएट करने के लिए मदद नहीं चाहिए।
Then follows a growing procession of figures who attempt to bestir the bride from her bed. तो देखिए, प्रोसेशन का मतलब होता है कि कोई शोभा शोभा यात्रा, यानी कि आगे बढ़ना, किसी भी चीज़ का, कार्यक्रमों का आगे बढ़ना, यहाँ पर इसका ये मतलब है। और बेस्तर का मतलब है कि कोशिश करना, मन लगाना। तो देखिए, then follows a growing procession, तो उसके बाद एक कार्यक्रम सा शुरू होता है ऑफ फिगर्स, यानी बहुत सी चीज़ें होती हैं, who attempt to bestir the bride from her bed, जो कि कोशिश करती हैं, प्रयास करती हैं कि ब्राइड को उसके बेड से उठाया जाए, यानी ब्राइड, ब्राइड को जो है जगाया जाए। इस तरीके की चीज़ें होती हैं। Once the sun has risen, और उसके बाद जब एक बार जो है सूरज जो है, अ, निकल जाता है, द ब्राइड फाइनली अवेक्स, तो फिर आखिरकार दुल्हन जगती है and begins her procession to the bridal bower. Bower का मतलब होता है शादी का मंडप। तो एक बार जो है जब दुल्हन जग जाती है, फिर वो जो है प्रोसेशन अपना स्टार्ट करती है किस तरफ, ब्राइडल बावर की तरफ, यानी मंडप की तरफ जाने की अपनी तैयारियाँ शुरू करती है। She comes to the temple and is wed, और फिर वो टेंपल में आती है और शादी करती है। देखिए टेंपल जो चर्च के बाहर जो जगह है जहाँ पर शादी हो रही है उसको यहाँ पर टेंपल कहा गया है। देन अ सेलिब्रेशन एंस्यूज, और उसके बाद जो है एक सेलिब्रेशन जो है शुरू होता है। Almost immediately the groom wants everyone to leave, और लगभग उसी समय जो दूल्हा है वो चाहता है कि अब सब लोग यहाँ से चले जाएं, and the day to shorten, और ये जो दिन है ये भी अब छोटा हो जाए, so that he may enjoy the bliss of his wedding night, जिससे कि वो अपनी वेडिंग नाइट के ब्लिस को एंजॉय कर सके। वंस द नाइट अराइव्स, और उसके बाद जब रात हो जाती है, however the groom turns his thoughts toward the product of their union. तो क्या होता है, जब एक बार रात हो जाती है तब जो है जो ग्रूम है, दूल्हा जो है, वो किस बारे में सोचना शुरू करता है, वो सोचना शुरू करता है प्रोडक्ट ऑफ देयर यूनियन की। अब जब उनकी शादी हुई है, उनका मिलन हुआ है, तो इसका जो प्रोडक्ट होगा उसके बारे में वो सोचना शुरू करता है। प्रेइंग टू वेरियस गॉड्स, और फिर वो बहुत से गॉड्स, बहुत से देवी देवताओं से प्रार्थना करता है, that his new wife's womb might be fertile, कि ये जो उनकी पत्नी है इसका जो वॉम्ब है, इसका जो गर्भ है वो फर्टाइल हो, and given him multiple children, और उन्हें बहुत से बच्चे मिले। Over the course of the poem, यानी कि इस पूरी ही पोएम में, the speaker invokes and alludes to a host, जो स्पीकर है वो जगाता है और एल्यूड करता है, मतलब इशारा करता है, to a host of other figures from classical mythology. तो किन लोगों को जगाता है, किन लोगों को बुलाता है, या किन लोगों की ओर इशारा करता है, किन के बारे में बात करता है, ये सब कहा गया है कि other figures from classical mythology. Classical mythology मतलब वही एंशिएंट ग्रीक और रोमन माइथोलॉजी के जो फिगर्स हैं उनके बारे में यहाँ पर लगातार बात की गई है।
सच एज म्यूजेस, जैसे कि म्यूजेस, इनके बारे में तो मैंने आपको बता ही दिया कि ट्वेल्व म्यूजेस होती हैं और किसी भी आर्ट वर्क के पहले इनका आह्वान किया जाता है। निम्फ्स, निम्फ्स मतलब देवी, कोई छोटी देवी। डॉन मतलब सुबह का समय। और माया, माया देखिए, माया भी एक ग्रीक कैरेक्टर है। आपने देखा होगा बहुत से फिगर में कि एक आदमी है वो पूरे ग्लोब को अपने कंधे पर लेके बैठा रहता है, पूरी दुनिया को उठाए रहता है, उसका नाम है एटलस। तो ये जो माया है ये एटलस की माँ है, एटलस माया का बेटा है। तो ये भी एंशिएंट ग्रीक कैरेक्टर है। Seeking further blessing for his impending wedding, और वो इन लोग को जो है आ, मतलब इन लोग के का जिक्र करता है और ये फर्दर ब्लेसिंग सीक कर रहा है, यानी कि ये और आशीर्वाद चाहता है देवी देवताओं का फॉर his impending wedding, अपनी वेडिंग के लिए। तो दोस्तों ये थी इस पोएम की समरी। अब हम इसका Critical Analysis देख लेते हैं। Edmund Spenser's Epithalamion was published in 1595, यानी कि ये पोएम 1595 में पब्लिश हुई थी। It is the poem in 24 stanzas, ये पोएम 24 स्टैंजा में है। About the poet's wedding to one Elizabeth Boyle. तो ये 24 स्टैंजा में और किस चीज़ के बारे में है? पोएट की वेडिंग के बारे में है एलिजाबेथ बॉयल के साथ। Throughout the poem Spenser makes many classical allusions to mythology, और इस पूरी ही पोएम में जो है स्पेंसर ने कई बार इशारा इशारा किया है क्लासिकल माइथोलॉजी की ओर, यानी कि वहाँ से कैरेक्टर लाए हैं, उसकी बातें की हैं, उसकी घटनाओं की बातें की हैं। तो इस तरह से वो क्लासिकल माइथोलॉजी भी पूरी पोएम में चलती रहती है। In general an epithalamion is a poem, यानी कि आमतौर पर जो है epithalamion एक ऐसी पोएम है that celebrates a marriage, जो कि किसी मैरिज को सेलिब्रेट करती है। देखिए epithalamion भी एक फॉर्म ऑफ पोएट्री है जिसमें जो ये ये भी एंशिएंट ग्रीक फॉर्म है जिसमें जो है किसी वेडिंग को सेलिब्रेट किया जाता था। The word comes from the combination of Greek words, और ये शब्द जो आया है वो ग्रीक वर्ड्स के कॉम्बिनेशन से आया है। That means to the bridal chamber, जिनका मतलब क्या है? टू द ब्राइडल चैम्बर, यानी जो ब्राइडल चैम्बर तो आप जानते ही होंगे, चैम्बर मतलब आप कमरा समझ लें, ब्राइडल मतलब जानते ही हैं। तो आगे देखते हैं। This poem contains 24 sections and details 24 hour. तो ये पोएम जो है इसमें 24 सेक्शन है, यानी टोटल पोएम में 24 स्टैंजा हैं, और ये 24 घंटों के लिए है कि सुबह से लेकर रात तक वो पूरा दिन जिस दिन शादी हो रही है। And while it is not strictly one hour per section, और हालांकि हर घंटे के लिए एक सेक्शन या एक स्टैंजा नहीं है, it does move through the day in order, लेकिन ये एक क्रम में चलता है, जैसे सुबह फिर दोपहर फिर शाम फिर रात, तो इस तरह से एक क्रम में चलता है। अब आइए इस पोएम की थीम देख लेते हैं। This poem was written in celebrate Spenser's marriage to Elizabeth Boyle. ये पोएम जो है किस लिए लिखी गई है? This poem was written to celebrate, celebrate करने के लिए लिखी गई है स्पेंसर की मैरिज को एलिजाबेथ बॉयल के साथ।
The central theme of Epithalamium is the celebration of a marriage. तो जाहिर सी बात है कि इस पोएम की सेंट्रल थीम है मैरिज का सेलिब्रेशन या मैरिज को सेलिब्रेट करना। It describes a happy wedding. ये पोएम डिस्क्राइब करती है एक हैप्पी वेडिंग को, एक हैप्पी वेडिंग डे को in poetic imagery, poetic imagery में। And ends the poem with hopes for the married couple's future. और ये पोएम खत्म होती है किस तरह से? होप के साथ, आशाओं के साथ खत्म होती है, मैरिड कपल के भविष्य की आशाओं के साथ। तो दोस्तों ये थी आपकी पोएम एपिथैलेमियम। अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो इसे लाइक करिए और अगर मन करे तो चैनल भी सब्सक्राइब कर देना।